नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सोमेंद्र शुक्ला और आप देख रहे हैं आपका प्रिय channel doctor Somendra astro sciences. मित्रों, लगातार आप मेरे चैनल को प्यार दे रहे हैं, लगातार मेरे चैनल पर जो इस समय ज्योतिष सीखिए सीरीज चल रही है उसको अपना असीम प्यार दे रहे हैं और आपके लगातार आग्रह प्राप्त हो रहे थे कि मैं वास्तुशास्त्र पर भी एक इसी तरह के आ, सिखाने वाले वीडियोस बनाऊं जिससे जो लोग वास्तुशास्त्र में इंटरेस्ट रखते हैं उन्हें उसका लाभ प्राप्त हो सके। तो आज मैं वास्तुशास्त्र को लेकर एक बहुत ही फंडामेंटल, बहुत ही बेसिक वीडियो लेकर आपके सामने प्रस्तुत हूं। मित्रों, जो लोग अभी नए जुड़े हैं उनसे आग्रह है कि वे इस चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि मेरा जब भी वीडियो अपलोड हो वो आप तक पहुंच सके। वास से वास्तुशास्त्र बना है। वास मतलब रहना, यहां से वास्तुशास्त्र बना है, यहां से इसका नाम आया है। मित्रों, आपने कभी फील किया होगा, कभी महसूस किया होगा, कभी-कभी किसी किसी घर में जब आप जाते हैं तो वहां आपको बड़ा अच्छा सा फील होता है, बड़ा अच्छा प्रतीत होता है, बड़ा सुखमय लगता है। और किसी किसी घर में जाने पर आपका हृदय खिन्न हो जाता है, आपको एक अजीब सी बेचैनी महसूस होती है। ऐसा किस वजह से होता है, कभी सोचा है आपने? ऐसा होता है उस घर का वास्तु यदि अच्छा हो तो आपको अच्छा लगता है, उस घर का वास्तु यदि खराब हो तो आपका मन खिन्न हो जाता है, आपके मन में एक अजीब सी बेचैनी आप महसूस करते हैं। तो गृह का निर्माण किस दिशा में कौन सा कक्ष हो, वास्तु के अनुरूप कैसे घर का निर्माण कराया जाए, आज उन फंडामेंटल्स की बात करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से आप एक वास्तु के अनुरूप भवन निर्माण कराकर अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। यदि वास्तु के अनुरूप भवन का निर्माण कराया जाए तो आपका जीवन सुखों से भर सकता है, और यदि वास्तु विपरीत भवन निर्माण हो जाए तो तमाम प्रकार के कष्ट, परेशानियां, दरिद्रता आप जीवन में अनुभव करते हैं। केवल घर का वास्तु खराब होने की वजह से पति पत्नी के रिश्ते खराब हो सकते हैं, आपकी लगी लगाई नौकरी खराब हो सकती है, छूट सकती है, या उसमें परेशानियां आ सकती हैं, आपका धन धान्य जो है वह नष्ट हो सकता है या उसमें वृद्धि हो सकती है। डिपेंड करता है कि आपने किस प्रकार से अपना भवन निर्माण कराया है। तो बिल्कुल फंडामेंटल से स्टार्ट करते हैं। ये पहला वीडियो है वास्तुशास्त्र सीखिए सीरीज का। सबसे पहले तो किसी भी भवन का निर्माण करने से पूर्व या किसी भी भवन का वास्तु जानने के लिए आप सबसे पहले तो इस प्रकार का एक मैग्नेटिक कंपास या चुंबकीय सुई खरीद लीजिए और इस चुंबकीय सुई को अपने भवन के बीचों बीच रखिए, जिससे कि आपको अपने भवन में कौन सा कक्ष किस दिशा में है यह जानकारी प्राप्त हो सके। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कौन कौन सी दिशाएं होती हैं। तो पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये तो आप जानते ही हैं। पूर्व और उत्तर के बीच का जो कोण होता है उसको बोलते हैं ईशान कोण या ईशान दिशा। दक्षिण और पूर्व के बीच का जो कोण होता है उसको बोलते हैं आग्नेय। इसी तरीके से दक्षिण और पश्चिम वाले को बोलते हैं नैऋत्य, और उत्तर और पश्चिम के बीच के कोण को बोलते हैं वायव्य।
तो इन दिशाओं में हम लोग भवन का निर्माण कराते हैं और आदर्श भवन में कौन सा कक्ष कहाँ पर हो, आइए ये जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं ईशान कोण में क्या हो। तो ईशान उत्तर और पूर्व का कोना होता है, जो कि ग्रह का सबसे पवित्र स्थल माना जाता है। तो यहाँ पर निर्माण होना चाहिए पूजा गृह का। बात करते हैं अगर आग्नेय की, तो अग्नि की प्रबलता या अग्नि का जो यहाँ पर प्रभाव होता है, तो इस वजह से रसोई घर का निर्माण, किचन का निर्माण आपको आग्नेय में कराना चाहिए। नैऋत्य जो है, नैऋत्य किसी भी भवन में सबसे भारी सामान रखा जाना या स्टोर रूम, ऐसे जो कक्ष होते हैं उनके निर्माण के लिए सबसे उपयुक्त होता है। और वायव्य, वायव्य कोण उपयुक्त होता है। आप सेप्टिक टैंक, गटर या अतिथि कक्ष जो आपका गेस्ट रूम है उसको आप यहाँ पर बना सकते हैं। बात करें अगर हम पूर्व की, तो पूर्व में प्रवेश द्वार उत्तम होता है। प्रवेश द्वार के साथ में आप स्वागत कक्ष बना सकते हैं या रसोई के बगल में आप हल्के सामान रखे जाने का भंडार कक्ष बना सकते हैं। इसी प्रकार से रसोई के साथ में आप भोजन कक्ष भी बना सकते हैं और दक्षिण दिशा में आप पुत्री का शयन कक्ष बना सकते हैं। नैऋत्य और दक्षिण के बीच में आप शौचालय और उससे लगा हुआ जो मेन बेडरूम होता है, गृह स्वामी का बेडरूम, वो बनाया जा सकता है। आदर्श तौर पर ये बेहद अच्छे घर के जो हैं वो लक्षण हैं। यदि उनमें इस तरह से चीज़ें बनी हुई हो, इस तरह से कक्ष बने हो, तो वो आपको हमेशा सुख संपदा की अनुभूति और प्राप्ति कराते हैं। नैऋत्य के साथ में ही लगा हुआ एक और शयन कक्ष आप बनवा सकते हैं। और अगर आप बात करें पश्चिम की, तो पुत्र के अध्ययन के लिए अगर कोई कमरा बनवाना हो तो उसे आप पश्चिम में बना सकते हैं। अगर हम बात करें स्नान गृह की या दूसरा शौचालय आपको बनाना है जिसमें कि केवल स्नान का काम होता हो, वहाँ शौच वगैरह की अपवित्रता ना हो, तो वो यहाँ पर बनाया जा सकता है वायव्य और पश्चिम के बीच में। वायव्य के बारे में आपको बता चुका हूँ। वायव्य में अतिथि कक्ष या गेस्ट रूम या ऐसे ये इस तरह का स्थल होता है जिसे कि अस्थिरता का स्थान कहते हैं। तो यहाँ पर जो भी चीज़ रहती है वो अस्थिर रहती है। अगर किसी भी गृह स्वामी ने अपना बेडरूम, मास्टर बेडरूम यहाँ पर बना लिया, तो मैं अपने अनुभव से मैंने ये देखा है कि मास्टर बेडरूम वायव्य में बनाते ही वह गृह स्वामी कुछ ही दिनों के पश्चात उस भवन से विलग हो जाता है। उस विलग होने के कई बार अच्छे कारण भी होते हैं और कई बार बहुत बुरे कारण भी होते हैं, ऐसा मैंने अनुभव किया है। वास्तुशास्त्र का जब मैं बहुत सारे कक्षों का, बहुत सारे भवनों का एनालिसिस करता हूं तो ऐसा पाता हूं। तो ध्यान रखिए कि वायव्य में मास्टर बेडरूम तो कभी नहीं बनाना है। उत्तर दिशा यह भी पवित्र दिशा है, इसे खुला रखना चाहिए, इसे, इसे थोड़ा नीचा रखना चाहिए ईशान और उत्तर को, और नैऋत्य को हमेशा भवन में ऊंचा रखना चाहिए।
तो स्नान गृह यहाँ पर या लॉन यहाँ पर बना जाना सबसे उचित होता है और ईशान और उत्तर के बीच में आप स्विमिंग पूल या जलाशय का निर्माण कर सकते हैं। आदर्श भवन योजना में बीचों बीच में एक आंगन रखा जाना उपयुक्त होता है। मैं समझता हूं कि आजकल जो फ्लैट्स का कल्चर है उसमें ये चीज़ संभव नहीं है, लेकिन आज चूंकि मैं बात कर रहा हूं आदर्श भवन निर्माण योजना की, तो उसके हिसाब से बीच में अगर खुला स्थान या आंगन होता है तो अच्छा रहता है। आगे के वीडियोस में मैं उत्तर दिशा के भवन, दक्षिण दिशा के भवन या ऐसे भवन जिनका मुख्य द्वार पूर्व दिशा में हो या पश्चिम दिशा में हो, उसके बारे में कि उन्हें उनमें ये सभी चीज़ें किस तरह से अरेंज की जाएं कि आपको अच्छे फल प्राप्त हों, ये आगे के वीडियोस में मैं इनके बारे में बात करूंगा। और आगे के वीडियोस में मैं यह भी बात करूंगा कि यदि आपका भवन का निर्माण vastu के विपरीत हो गया है और जो आपको उसकी वजह से दिक्कत और परेशानियां हो रही हैं उनको किस तरह से दूर किया जा सकता है। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।